Hey guys Divyansh welcome back to another episode of football daily और इसी के साथ भाई यहाँ पर Real Madrid ने अपना pre season का जो टूर है वो स्टार्ट कर दिया है। कल manchester united ने करा था आर्सेनल को हरा के एंड डेफिनेटली वहाँ पर एरिक टेन हैग की जो football थी वो अपने प्योर फॉर्म में हमको देखने को मिल रही थी और आर्सेनल को हराना कोई भी यहाँ पर छोटी मोटी बात नहीं है। लेकिन अगर बात करें यहाँ पर Real Madrid की तो जो मच एंटिसिपेटेड फोर फोर टू वाली जो फॉर्मेशन थी जिसके लोग जिसको लेके काफी लोग हाइप थे कि भाई कार्लो से हम यहाँ पर क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर बेलिंगम किस तरीके से खेलता हुआ हमको दिखेगा। सो डेफिनेटली वो गेम हमको यहाँ पर आज देखने को मिला एंड जोसेलो खेला यहाँ पर, उसके बाद ब्राहिम दियाज खेलने को मिला। देखो फोर फोर टू जो कार्लो लेके आया है ये आप डेफिनेटली कह सकते हो कि इसके अपने बेनिफिट्स हैं और ये और भी ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबिलिटी देता है, लेकिन इसके अपने कॉन्स भी हैं और हमको ये भी समझना पड़ेगा कि इन केस किलियन Mbappe आता है तो सारा का सारा स्क्रैप हो जाएगा या फिर किस तरीके से यहाँ पर चेंज किया जाएगा, ये भी अभी अपने आप को हमको समझना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले अगर बेनिफिट्स की बात करें, देखो मैंने आज की गेम में जो एक चीज़ देखी थी वो था रिलेंटलेस प्रेस। प्रेस हो रहा है और प्रेस इफेक्टिव है, तो मैं मान के चल रहा हूँ कि कार्लो की जो नई फॉर्मेशन है पर्सनल क्वालिटी पे बहुत डिपेंड करती है और उसमें मामला हमारा बहुत तगड़ा है। चाहे हम बात करें यहाँ पर बेलिंगम की, चाहे हम बात करें यहाँ पर वालवर्दे की, चाहे बात करें चुआमेनी कामाविंगा, या फिर इवन मैं कहूँ कि अगर जोसेलू की भी मैं बात करूँ तो कुछ हद तक वो रेप्लिका कर पा रहा है बेंजेमा की स्टाइल को। ऑफ कोर्स आपको बहुत सारे इंसिडेंट ऐसे मिलेंगे जहां पर आप बेंजेमा को मिस करोगे और आज का गेम उसका पूरा का पूरा प्रूफ था कि भाई बेंजेमा को आप पूरी तरीके से रेप्लिकेट तो नहीं कर पाओगे। लेकिन ब्राहिम दियाज की जो बॉल कैरिंग एबिलिटी है वो भी हमको आज देखने को मिली और डेफिनेटली वो भी काफी ज्यादा सही थी। एंड ऑफ कोर्स बेलिंगम और वालवर्दे आपके अगर इंजन है, अगर गाड़ी के दो पहिए ये दो प्लेयर है तो डेफिनेटली गाड़ी तो आपकी बहुत तेज भागेगी। लेकिन अगर बात करें कुछ यहाँ पर कॉन्स की, तो देखो सबसे पहले तो यहाँ पर थोड़ा सा हमको समझना पड़ेगा कि जब आप यहाँ पर लेफ्ट साइड को देखोगे तो वहां पर अटैक एट्रोशियस है, क्योंकि वहां पर आपको अगर मेंडी की बात करें तो थोड़ा यहाँ पर आपको थोड़ा तो आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। इसी के साथ अगर राइट साइड की बात करें तो वहां पर आपको विड्थ है, क्योंकि यार फोर फोर टू बहुत नैरो है, मतलब आप बहुत सेंटर ऑफ द पिच खेल रहे हो। ऐसे में आपके फुल बैक्स को डिफेंसिवली, अटैकिंग वाइज और पोजीशन वाइज तीनों में बेस्ट होना पड़ेगा और ऑफकोर्स भागना भी पड़ेगा। मैंने आपको प्रेस रिलेंटलेस कहा था, लेकिन इसी के साथ हमको ये भी समझना पड़ेगा कि प्रेस एक्चुअली में कितना इफेक्टिव था। और वहां पर कार्लो की टीम से मेरे को हमेशा से कंप्लेन रही कि जो प्रेस है वो इतना इफेक्टिव नहीं है, डिस्पाइट कि यहाँ पर लोग बहुत ज्यादा भाग रहे हैं, तो एनर्जी वेस्ट हो रही है, लेकिन प्रेस इफेक्टिव फिर भी नहीं हो रहा। तो वो एक चीज़ है कि हम टर्नओवर रेट कितना अपना इंप्रूव करते हैं आने वाले टाइम में। बाकी ओवरऑल यहाँ पर ऑफकोर्स विनीसियस का वो गोल, इसी के साथ वालवर्दे की वो स्ट्राइक, एब्सोल्युटली अमेजिंग, काफी सही, मतलब रोलर कोस्टर वाला हम सीजन एक्सपेक्ट कर सकते हैं कार्लो के एक बार फिर से।
इसी के साथ बात करते हैं थोड़ी सी indian football की, और sunil chhetri ने अपना स्पोर्ट्स स्टार को इंटरव्यू देते हुए, और उन्होंने मैगजीन है कहीं ना कहीं काफ़ी सारे लोग इस चीज़ से काफ़ी खुश थे और कह रहे थे कि भाई अभी जो स्पोर्ट्स football वाली मैगजीन है भाई इनको वापस लाओ यार, काफ़ी हम सब्सक्राइब वगैरह करेंगे। लेकिन इस इंटरव्यू को जब आप पढ़ोगे तो काफ़ी बड़ी बड़ी चीज़ें आपको सुनने को मिलेंगी और काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें। सबसे पहले sunil chhetri ने कहा कि यार देखो आ, ये एक बहुत ही वेक सा क्वेश्चन है कि मेरे बिना इंडिया कहाँ होता। उन्होंने कहा कि सवाल ये नहीं होना चाहिए, सवाल ये होना चाहिए कि हमारे बाद यहाँ पर इंडिया का क्या होने वाला है। उन्होंने कहा कि मैं इनफ नहीं हूँ, मेरे जैसे प्लेयर इनफ नहीं है, यहाँ पर इंडिया डिजर्व करती है और इंडिया को अगर अब आगे बढ़ना है, इंडिया को अगर एशिया में टॉप टेन में आना है तो डेफिनेटली यहाँ पर sunil chhetri से बेटर प्लेयर चाहिए और हैं यहाँ पर, बस हमको उन हीरो को तराशना आना चाहिए। उन्होंने कहा कि इंडियन सुपर लीग ने बहुत बड़ा काम किया है, उन्होंने कहा कि अच्छा काम किया है, कल्चर सेट किया है, लेकिन उन्होंने तीन चार चीज़ें कही। उन्होंने कहा कि सबसे पहले तो इंडिया इतना बड़ा देश है, इंडिया इतना डाइवर्स देश है, इतने सारे लोग हैं, इतना बड़ा, इतना टैलेंट भरा पड़ा है, तो आपके पास एक सिस्टम होना चाहिए कि आप बीस टीम खिलाओ आईएसएल में और बीस टीम खिलाओ आप आई लीग में, आपके पास कोई एक्सक्यूज ही नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज उन्होंने कहा कि आप क्लब football अकेडमीज पे ध्यान दो। हम रिलायंस की बात करते हैं, हम यहाँ पर बेंगलुरु एफसी की बात करते हैं, इनकी जो क्लब अकेडमीज है एब्सोल्युटली अमेजिंग है। इसके बारे में उन्होंने इसलिए बताया क्योंकि वो खुद यहाँ पर गए हुए हैं। साथ ही उन्होंने ये चीज़ कहा कि आपको प्लेयर बाहर भेजने पड़ेंगे और जाएंगे, यूरोपियन टॉप फाइव लीग में नहीं जाएंगे लेकिन यूरोप में खेलेंगे और क्वालिटी है। साथ ही उन्होंने ये चीज़ कहा कि देखो भाई यहाँ पर जो इंडिया का अब ग्रोथ है तो वो सही दिशा में है, बस हमको उधर स्टेप लेने पड़ेंगे और हमको शांत नहीं बैठना है, हमको सेटिस्फाइड नहीं रहना है अभी, जब तक हमारा जो अल्टीमेट गोल है कि भाई हमको ये जो टॉप टेन एशिया वाली रैंक है ना उसमें रहना है और लगभग लगभग सेवेंटी के अंदर हमको आना है अगर हम वर्ल्ड रैंकिंग की बात करें। उन्होंने कहा कि एक बार हम वन सेवेंटी थ्री तक भी गिर गए थे लेकिन उसके बाद हमने कमबैक मारा है। इसी के साथ बात करते हैं आज की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर अपडेट की। भैया harry kane यहां पर अब बिकने वाले हैं, क्योंकि अगर टेलीग्राफ की जेम्स डकर की हम बात करें तो उन्होंने तो यहां पर कंफर्म कर दिया है कि जो स्पर्स के जो मेजोरिटी ओनर हैं John Lewis, I think Lewis नाम है, उन्होंने यहाँ पर डैनियल लेवी को कंफर्म कर दिया कि भाई देखो तुम तुक्का मार सकते हो मार सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर सट्टा खेलने के लिए तैयार नहीं हूं। harry kane अगर अभी अपना नया कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं कर रहा तो आपको सेल करना ही पड़ेगा। बहुत प्राइम एग्जाम, मतलब बहुत लाइक लाइक सिचुएशन बनी हुई है जो कि Mbappe के साथ पीएसजी में है, वहीं यहाँ पर harry kane के साथ है। बस फर्क इतना है कि harry kane और सारी पार्टीज में जो म्यूचुअल रिस्पेक्ट है वो बनी हुई है, इधर तो गई टट्टी बाढ़ में। तो यहाँ पर तो सिस्टम ये है इस समय कि भैया यहाँ पर अगर हम बात करें manchester united की, तो भाई यहाँ पर टेलीग्राफ ने उस रिपोर्ट में खुद मेंशन किया है कि भाई देखो यहाँ पर manchester united तो इंटरेस्टेड है, और ये भी बहुत बड़ा लाइक हर्डल नहीं है कि भाई आप होजलैंड की बात करें या फिर हम यहाँ पर आप harry kane की बात करें तो दोनों में से एक सेलेक्ट करना है। अगर जरूरत पड़ी और फाइनेंशियल मीन्स मीन्स हुए तो डेफिनेटली यहाँ पर टेन हैग दोनों को लेना प्रेफर करेगा और harry kane वो और manchester united का कहीं ना कहीं एटलांटा पे प्रेशर बनता रहेगा कि भाई वो अपनी जो rasmus hojlund के लिए उन्होंने जो प्राइस टैग लगा रखा है उसको वो कम करे। लेकिन यहाँ पर उसी रिपोर्ट में क्लियरली मेंशन है कि डेनियल लेवी जो चेयरमैन है टॉटनम हॉटस्पर के, वो manchester united जो कि वो डायरेक्ट राइवल मानते हैं उसके साथ नेगोशिएट करने के लिए तैयार नहीं है। जो प्राइस टैग है वो 115 मिलियन यूरोज है। bayern का जो लेटेस्ट ऑफर है वो 80-85 मिलियन के आसपास का है। ऐसे में बताया गया कि ये जो एकदम से बूस्ट मिला है harry kane को लेके, यहाँ पर bayern अपना तीसरा बिड लेके आएगी, जो कि अगेन मेरे को लगता है कि यहाँ पर प्राइस टैग तो फिर भी मीट, मीट नहीं होगा, 100 मिलियन चला जाएगा शायद से, मतलब वही होगा 90-95 लाइक डायरेक्ट दे देंगे ट्रांसफर फी में, बाकी 5-10 मिलियन एड ऑन कर देंगे। तो कुल मिला के जो, जो पे अप फ्रंट होगा वो शायद से 90-95 तक रुक जाएगा और जो टोटल वैल्यू होगी वो शायद से 100 तक खींच देंगे, जो कि मेरे को लगता है harry kane के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि अब यहाँ पर ये रिपोर्ट निकलते ही जो प्रेशर है वो टॉटनम पे चला गया है। इसी के साथ अगर हम यहाँ पर rasmus hojlund की बात करें तो भैया manchester united यहाँ पर आ, इस प्लेयर के लिए इस हफ्ते आने वाले टाइम में बिड मार सकती है। जो 70 मिलियन के आस्किंग प्राइस है वो manchester united मीट नहीं करेगी। हाउएवर यहाँ पर 50 से 55 डायरेक्ट पैसा दे के और एड ऑन में अगर 10-12 करके तो जो टोटल वैल्यू है वो 60 से 65 खींच देगी, जिसको एटलांटा को मेरे हिसाब से एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। ठीक है, 20 साल का लौंडा है, बहुत बढ़िया है, यंगस्टर्स है, ब्राइट फ्यूचर है, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर एक ऐसा प्लेयर जिसने सिर्फ 9 ही गोल मारे हैं, तो उतना भी कोई उड़ने की जरूरत नहीं है कि बिल्कुल ही मतलब यही अपना नेक्स्ट अर्लिंग हालैंड का वो है, टेस्टिकल है। खैर इसी के साथ जो manchester united में लोनी थे साबित्सर भाई, उन्होंने bayern से डॉर्टमुंड को ज्वाइन कर दिया और ये कंफर्म भी दिख रहा था कहीं ना कहीं थॉमस टुकल भी इतना एक्साइटेड नहीं थे साबित्सर को यूज करने में, और टेन हैग के पास उससे बढ़िया अपॉर्चुनिटी दिखी थी मेसन माउंट के रूप में, तो वहां पर भी कहीं ना कहीं साबित्सर सरप्लस था, साबित्सर की जरूरत नहीं थी, और ऐसे में यहाँ पर उस वेज को किसी और को देना ज्यादा प्रेफर समझा, तो यहाँ पर भी manchester united ने इस डील को हटा दिया और bayern के प्लान्स में वो नहीं था। डॉर्टमुंड के लिए बहुत बहुत बेनिफिशियल हो सकता है प्लेयर। और मैं आपको बताऊं डॉर्टमुंड की ट्रांसफर विंडो इस समय बहुत बहुत खत्म चल रही है। डॉर्टमुंड में अपने ही सिविल वॉर चल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर वहाँ के जो प्लेयर्स हैं, वहाँ के जो फैंस हैं, वहाँ के जो मीट, जो कमेटी है, कहीं ना कहीं मतलब फैंस वहाँ पर कमेटी पे ये ब्लेम लगा रहे हैं कि भाई आप अपने प्लेयर्स को, अपने मैनेजर को सॉरी, इतना क्यों दे रहे हो वीटो कि आपका मैनेजर ही डिसाइड कर रहा है, तो फिर आपने जो स्पोर्टिंग डायरेक्टर, टेक्निकल डायरेक्टर है, इन्हें टॉयलेट साफ करवाने के लिए भेज दो। आपने जब स्पोर्ट, जब पूरा एक सिस्टम बना हुआ है तो उसके हिसाब से चलना चाहिए। मतलब मैनेजर को ऐसा भी नहीं है कि सुनी ही नहीं जा रही, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि वही चला रहा है, ठीक है। तो ये इस समय बन रखा है कि वहां पर इस समय आ, मीटिंग रूम में व्लादिमीर पुतिन बने पड़े हैं डॉट, डॉर्टमुंड के मैनेजर। इसी के साथ यार बात करते हैं अल सैक्सी नसर की। तो भैया यहाँ पर al nassr के साथ हमको काफी सारी बड़ी बड़ी अपडेट्स हैं। देखो सबसे पहले तो जो एलेक्स टेलेस वाली जो डील टूटती हुई दिख रही थी वो नहीं है, बल्कि वो भाई हमारे क्रिस्टियानो सेक्सी रोनाल्डो के साथ मिलने भी चले गए और यहाँ पर क्रिस्टियानो रोनाल्डो के साथ वहां पर इस समय pre season में अवेलेबल है एलेक्स टेलेस और वो खेलने वाले हैं, रजिस्टर भी हो ही गए, हो ही जाएंगे क्योंकि वो शायद से बैन भी अब लिफ्ट हो चुका है।
इसी के साथ यहाँ पर बताया गया है कि भाई उस्मान Dembele के लिए al nassr ने 50 मिलियन का जो रिलीज क्लॉज है उसको एक्टिवेट करने की कोशिश करी थी और यहाँ पर 200 मिलियन का ऑफर था, मतलब पाँच सीजन के लिए पर सीजन 40 मिलियन का ऑफर यहाँ पर बताया जा रहा था। ऐसे में यहाँ पर आ, लेकिन लाइक उस्मान Dembele ने बिल्कुल मना कर दिया कि वो इंटरेस्टेड ही नहीं है और इस समय उसके दिमाग में सिर्फ एक ही क्लब है और वो है एफसी Barcelona, जो कि Barcelona फैंस के लिए अच्छी चीज़ हो सकती है कि ठीक है आपका प्लेयर आपको यहाँ पर लाइक कमिट कर रहा है और आपके लिए काफ़ी कन्विक्शन के साथ खेलना चाहता है, लेकिन भैया Barcelona को बेचने तो पड़ेंगे प्लेयर। ऐसे में फ्रैंक केसी, लेंगलेट, इन सब की बात करें तो यहाँ पर बेचना तो पड़ेगा ही। इसी के साथ यहाँ पर sadio mane की डील भी बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर क्लोज आती हुई दिख रही है हमको। और इसी के साथ यहाँ पर manchester united के एरिक बेई पे भी यहाँ पर al nassr एक ट्रांसफर बिड मारने वाली है। तो ओवरऑल हम यहाँ पर तीन चार डील और होते हुए दिखेंगे। al nassr को सही में बहुत रीइंफोर्समेंट करने की जरूरत है और अभी हमको सर्जियो रामोस का जो डिसीजन है वो भी देखने को मिलेगा कि वो सऊदी जाएंगे या फिर एमएलएस में जाएंगे। इसी के साथ यार बात करें सास बहू और साजिश की, तो भाई यहाँ पर Mbappe के रिगार्डिंग काफी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग एक्सक्लूसिव कंटेंट हमको देखने को मिला है। सबसे पहले तो ये बताया गया है कि भाई देखो Mbappe का जो डिसीजन था वो एक सोची समझी साजिश थी, वो कोई एक एकदम से लेने वाला नहीं था। वो यहाँ पर बस सीक्रेट, उसको काफी ज्यादा सीक्रेट रखा गया था, किसी को बताया बताया वगैरह नहीं था। साथ ही यहाँ पर बताया गया है कि भैया देखो Mbappe के साथ ये है कि Mbappe का अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि Mbappe का 2022 वाला लाइक वो सागा और 2023 वाले सागे में जो सबसे बड़ा डिफरेंस था भाई वो ये था कि Mbappe और नसर अल खिलाफी एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हैं। 2022 में इन दोनों के बीच में तमाम मीटिंग्स हुई थी जहां पर नसर अल खिलाफी ने प्रोजेक्ट बताया था, लेकिन 2023 में इनके बीच में एक भी मीटिंग नहीं हुई है और एक भी डायरेक्ट ऑल्टरकेशन नहीं हुआ है, डिस्पाइट नसर अल खिलाफी ने प्रेस के सबके पब्लिक डोमेन में सबके बीच में यहाँ पर Mbappe को बहुत बार एड्रेस किया है, लेकिन फिर भी Mbappe के साथ यहाँ पर कभी भी कोई डायरेक्ट मीटिंग नहीं हुई है। और जो तीसरी चीज़ बताई गई है वो है कि Mbappe पे जो एलिगेशन लगाए हैं वो भी नए हैं। लाइक पहले बताया गया था कि भाई Mbappe best in the world, उसके अराउंड ही हमको प्रोजेक्ट है, लेकिन अब यहाँ पर ये लिखा गया है, पीआर, आप पीआर भी कह सकते हो, सच भी कह सकते हो, कि psg ये भी मानती है कि भाई बिट्रेयल इसलिए भी है क्योंकि इस पे जितना पैसा लगाया है इसने उसका कुछ भी रिटर्न नहीं दिया है। इसको जितना हमने यहाँ पर 90 पता नहीं कितना 400-500 मिलियन इस पे फूक दिया है, लेकिन अगर हम स्पॉन्सरशिप डील की बात करें, अगर हम इसके रेवेन्यू की बात करें, अगर हम यहाँ पर, क्योंकि इसके पास इमेज राइट्स भी हैं तो उससे भी हम कुछ नहीं कमा रहे। यहाँ पर अगर हम लाइक टूर्नामेंट जीत के चैंपियन लीग वगैरह, तो उससे भी हमको कुछ फायदा नहीं हो रहा है इनडायरेक्टली भी। ऐसे में यहाँ पर कहते हैं कि इतनी जल्दी इसका ये डिसीजन लेना कि मैं तो psg को छोड़ता हूँ, कहीं ना कहीं बिट्रेयल तो है ही। और सबसे बड़ी चीज़ जो किलसा रही है वो है कि Mbappe बिल्कुल साइलेंट है, वो कुछ कर ही नहीं रहा है। डिस्पाइट एक चीज़, एक लाइन रट रखी है कि मैं psg में इस सीजन रुकने वाला हूँ, वो इसने पब्लिक अपना पोजीशन बना रखा है, उसके अलावा वो कुछ भी नहीं बोल रहा है। ये भी अपने आप में किलसा रही है psg की।
इसी के तहत यहाँ पर सबसे पहले फटाफट से flash news की बात कर लेते हैं। सबसे पहले भाई यहाँ पर wilfried zaha की साइनिंग हो चुकी है गैलाटासरे में। साथ ही यहाँ पर जो मॉरो icardi है psg के, वो भी गैलाटासरे जा चुके हैं 10 मिलियन में। wilfried zaha की भी साइनिंग हो चुकी है। इसी के साथ भाई allan saint maximin अब यहाँ पर अल हाली या हाली इस क्लब में जा चुके हैं। एंड इसके रिगार्डिंग काफ़ी बड़ा मतलब एलिगेशन लगा है न्यूकासल पे। देखो न्यूकासल PIF 80% खरीद रखा है सऊदी ने। इसी के साथ अल अहली अगेन माई बाप सऊदी है, उन्होंने बताया कि भाई न्यूकासल का बढ़िया है भाई। भाई जब भी आपको फाइनेंशियल फेयर प्ले के साथ आपको रेगुलेट करना पड़ेगा, जब को आपको पैसा चाहिए होगा तो आप यहाँ पर अपने सऊदी क्लब को बेच दोगे अल अहली में। भाई ये तो बहुत ही बेकार सी चीज़ है, क्योंकि यहाँ पर जिस प्लेयर की वैल्यू 10 मिलियन है उसको सऊदी 50 मिलियन में खरीद के ले जाएगा और आप FFP भी बच जाओगे, आपको पैसा ही मिल जाएगा और इनडायरेक्टली पैसा घुमाया भी जा रहा है। इसके रिगार्डिंग यहाँ पर जो जितने भी प्रीमियर लीग क्लब्स हैं उन्होंने कहा कि वो एक डिवीजन बनाओ और वो ये डिसाइड करेगा कि न्यूकासल ने जो प्लेयर बेचा है, जो ये 30-35 मिलियन का जो बिड मारा है सऊदी ने, ये जो allan saint maximin की ट्रांसफर वैल्यू कौन डिटरमाइन कर रहा है, इन्होंने कैसे डिटरमाइन करी, क्या यहाँ पर इन्फ्लेशन का यूज किया गया, क्या यहाँ पर सही में एक अनजस्टिफाइड तरीका यूज किया गया पैसे को डंप करवाने का। इसका प्राइम एग्जाम्पल मैं बताता हूँ। मान लो कल को मुंबई सिटी एफसी, जो कि सिटी football ग्रुप का ही है, मतलब मैनचेस्टर सिटी का ही है, कल को वो एक ऐसा प्लेयर बेच दें जिसकी ट्रांसफर वैल्यू ऐसी है 2-3 मिलियन है, लेकिन मुंबई लाइक मैनचेस्टर सिटी यहाँ पर उसको 20 मिलियन में खरीद रही है, जिससे मुंबई सिटी पे इनडायरेक्टली पैसा आ जाए और आईएसएल के ऊपर यहाँ पर उसको uh, कहीं ना कहीं डोमिनेंस मिल जाए। तो ये अनजस्टिफाइड होगा और कहीं ना कहीं रूल्स ब्रीच होगा। लेकिन इसके रिगार्डिंग मैं आपको सही बात बताऊं तो बहुत लोग करते हैं, आ, बहुत ही ज़्यादा लोग करते हैं। बस फ़र्क इतना है कि क्योंकि सब कर रहे हैं तो यहाँ पर न्यूकासल भी बहती गंगा में हाथ धो रहा है।